What is the current situation of crypto market? Bitcoin का क्या प्राइस चल रहा है, क्या crypto Market में हो रहा है, यही बात करेंगे। और सबसे पहले bitcoin का प्राइस 42,400 डॉलर पे ट्रेड कर रहा है इस टाइम पे। वापिस आ गए हैं 42,400 पे और 43,700 के हाई लगा के bitcoin ने यहाँ पे फिर से लिक्विडेशन कर दिए। अब इतना जब हाई गया तो क्या हुआ कि लॉन्ग्स के पोजीशन लगे और उनको फिर से लिक्विडेट कर दिया। bitcoin अभी सिर्फ और सिर्फ लिक्विडेशंस के मूड में है और पिछले 5-6 दिन से कंटिन्यू लिक्विडेशंस हो रहे हैं लॉन्ग और शॉर्ट्स वालों के। तो 42,400 डॉलर पे इस टाइम पे जो है bitcoin करंटली ट्रेड कर रहा है। सबसे पहले बात करेंगे ई कैश के बारे में। अभी रिसेंटली हमने बात की थी बिट टोरेंट और ई कैश की जोड़ी आप ले सकते हो अगले बुल रन के लिए, ठीक है। अभी अगला बुल रन तो नहीं आया और अच्छा खासा पंप भी नहीं आया, लेकिन हाँ एक गाड़ी स्टार्ट हुई थी 3-4 महीने पहले एक्स ई सी की ऑलमोस्ट 100% का जंप दिखाया था, तब भी हमारा प्रेडिक्शन हिट हुआ था और एंड में जाके 16% के यहाँ पे जंप आते हुए। तो 2024 में खास नज़र रहेगी एक्स ई सी यानी ई कैश के ऊपर भी कैसा परफॉर्म करेगा, है ना। तो अगर आप देखेंगे इसका, अगर हम चार्ट देखें तो बहुत लो लेवल पे ट्रेड कर रहा है, 3 जीरो के साथ 3 का हाई है इसका और अभी 4 जीरो के साथ 4 की लेवल पे ट्रेड कर रहा है। नेक्स्ट बात करेंगे टी आर बी के बारे में। टी आर बी ने अपना जो है यहाँ पे ऑलमोस्ट पिछले कुछ हफ्तों से जो मूवमेंट आया टी आर बी के प्राइस के अंदर वो बड़ा ही गजब का मूवमेंट है। अगर आप इस चार्ट को देखोगे उठा के तो ये चार्ट आप देखोगे सात डॉलर की रेंज थी, है ना, पिछले कुछ महीनों में सात डॉलर पे ट्रेड कर रहा था और सात डॉलर से आज ये दो सौ दस डॉलर के भी हाई लगा चुका है। 185 का 180 170 के अराउंड इसका नया ऑल टाइम प्रीवियस हाई था, उसको ब्रेक कर दिया था 2-3 दिन पहले और फाइनली आज दो सौ दस डॉलर के भी लेवल आ चुके हैं। तो जब नया ऑल टाइम हाई लगता है तो उसके बाद बैक टू बैक नए हाई लगते हैं। हमने कैस्पा के साथ देखा, हमने बॉन्क के साथ देखा, हमने आई एन जे ऑप्टिमिज्म के साथ देखा, तो टी आर बी भी इस लिस्ट में शामिल होता हुआ दो सौ दस सात डॉलर यानी पाँच सौ छः सौ की crypto आज सत्रह हज़ार को भी क्रॉस कर चुकी है, सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़। अगर आपने सिक्स सेवन हंड्रेड पे इसको लिया होता या इन्वेस्टमेंट आपने किया होता तो आज आपको जो रिटर्न मिल जाता वो गजब का रिटर्न मिल जाता, क्योंकि इस 2023 के अंदर पंद्रह सौ सोलह सौ परसेंट का जंप अच्छा खासा, क्योंकि सात डॉलर की रेंज से अगर दो सौ दस डॉलर आया तो बहुत अच्छी पंप हुआ है, बहुत अच्छी रेंज आई है। तो टी आर बी की गजब परफॉर्मेंस 2023 के अंदर। नेक्स्ट हम बात करेंगे 2023 एंड होने वाला है तो Binance ने रिलीज़ किया है 2023 की रिपोर्ट और क्या फैक्ट है यहाँ पे, तो Binance ने क्या-क्या कुछ हुआ है, कुछ आपको यहाँ पे बड़े नंबर्स अगर हम देखें Binance, तो पहला है 170 million registered Binance user. Binance के ऊपर 170 मिलियन रजिस्टर्ड यूज़र्स हैं, जो कि एक बहुत बड़ा और ह्यूज नंबर है। More than 1.2 billion dollar SAFU fund, 432 crypto asset offer किए जाते हैं Binance के ऊपर और लगातार नई लिस्टिंग होती भी जा रही है, है ना। तो Binance स्क्वायर बोस्ट 11,000 creators and 112 fiat currency support है Binance के ऊपर और 7.9 मिलियन डॉलर डोनेट किया है चैरिटी को, 2.1 मिलियन डोनेट किया है वेब थ्री एजुकेशन को लेके, 213 मिलियन स्पेंड किया है compliance up to 158 million dollar in 2022। और इसके अलावा Binance लैब के बहुत सारे इन्वेस्टमेंट हुए इस साल, हमने कुछ डिस्कशन किए, रेडिएंट हुआ, उसके बाद हमने देखा बहुत सारे ऐसे नए क्रिप्टोज में इन्वेस्टमेंट किया Binance लैब ने। तो अभी फिलहाल क्या है कि Binance लैब की अगर हम देखें 250 पोर्टफोलियो कंपनीज, 10 बिलियन इन AUM और 25 प्रोजेक्ट इन्वेस्टेड इन 2023। 25 प्रोजेक्ट में पैसा डाला है Binance लैब ने, यानी Binance ने, बहुत बड़ी बात है। और 36 प्रोजेक्ट इनक्यूबेटेड इन 2023। ये कुछ Binance लैब की एक्टिविटीज़ रही हैं और ये कुछ Binance का हाल रहा है 2023। तो ये कुछ Binance लैब का पोर्टफोलियो की हाईलाइट है, मतलब 2023 में बहुत सारे कॉइन्स में। अभी रिसेंटली हमने बात की थी किन किन crypto में पैसा डाला है Binance लैब ने, और वो भी एक सिग्नल इंडिकेशन है। 250 portfolio companies, 25 funded in 2023 projects, 36 project incubated in 2023। Optimism है, लेयर जीरो, कैलेस्टिया, एप्टोस, इसके अंदर मिस्टन लैब्स है, ट्रस्ट है, ड्यून एनालिटिक्स है, Injective, Polygon, SafePal, Neutron, Helio, Radiant Capital, Pendle, Arkham, Exterio, Maverick. अब इनमें से चार कॉइन्स कहीं ना कहीं जो नए क्रिप्टोज हैं, कुछ चार पांच नए क्रिप्टोज हैं जिनमें अच्छा जंप देखने को मिल सकता है। ये Binance ने क्लियर इंडिकेशन दे दिया है, जिसमें एक है मैवरिक प्रोटोकॉल, दूसरा पेंडल है, तीसरा है रेडिएंट प्रोटोकॉल, चौथा अरखम और पांचवा न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन में हम जंप देख ही रहे हैं पिछले कुछ हफ्तों से। ये पांच Coin डेफिनेटली जब Binance ने पैसा डाला है तो कुछ ना कुछ हलचल दिखेगी और थोड़ा आप भी नज़र रखिएगा इन सभी क्रिप्टोज के ऊपर 2024 के लिए, ठीक है। नेक्स्ट बात करना ज़रूरी है pancakeswap के बारे में। अच्छी बर्निंग करता आया और एक बहुत बड़ा प्रपोजल ला के रख दिया यहाँ पे एंड में, और वो प्रपोजल है बहुत अच्छी खासी सप्लाई को रिड्यूस करने का। हम क्या कहते हैं, किसी भी Coin की सप्लाई को लिमिटेड कर दो अनलिमिटेड से, तो भैया रिजल्ट अच्छे दिखेंगे। और ये कुछ ऐसा ही प्रपोजल है जिसके अंदर 300 मिलियन Cake बर्न हो सकते हैं। अगर आप देखेंगे यहाँ पे 750, the proposal suggest reducing the total supply of Cake from 750 million token to just 450 million. The reduction of 300 million Cake would equate at current To decrease of 1.14 billion dollar worth of crypto. एक बिलियन डॉलर के हैं ये, अगर ये बर्न हो जाते हैं और बर्न होंगे तो क्या रिजल्ट दिखेगा? बिल्कुल दिख सकता है। 2024 में केक का एक बड़ा पंप आ सकता है अगर ये प्रपोजल, जो कि पास भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि जब ऐसे प्रपोजल आते हैं crypto कम्युनिटी के आगे, crypto Coin को बर्निंग को लेके, सप्लाई को लेके, तो crypto कम्युनिटी ना नहीं करती है, है ना। तो वोट से प्रपोजल पास हो ही जाएगा और 300 मिलियन बर्न हो जाएंगे, तो देर सवेर रिजल्ट भी केक पे काफ़ी अच्छा यहाँ पे दिख सकता है। तो बुलिश सिनेरियो बन सकता है केक के लिए 2024 में। नेक्स्ट हम बात करना चाहते हैं 2024 आने वाला है, bitcoin स्पॉट ईटीएफ अप्रूवल की बातें चल रही हैं, काफ़ी पॉजिटिविटी है, लेकिन इसी पॉजिटिविटी के बीच में एक डंप का सिनेरियो भी बन सकता है कि मतलब गेम उल्टा भी हो सकता है, क्योंकि जहां इतना पॉजिटिव माहौल बन जाए, है ना, वहीं अभी रिसेंटली गोल्डमैन सैक ने भी कहा था, आ, बहुत सारे ऐसे इंडिकेशन भी मिले हैं और हमारा भी इंडिकेशन यही है कि जितना पॉजिटिव अच्छी बात है अप्रूवल मिलेगा वो एक अच्छी रहेगी लॉन्ग टर्म के लिए, लंबे टाइम के लिए, लेकिन जो इमीडिएट अप्रूवल मिलेगा उस पर जो मार्केट का रिएक्शन हो सकता है वो डंप वाला भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि पॉजिटिव तो सभी है, लेकिन crypto quant says bitcoin ETF approval could be a sell the news event, है ना। तो कुछ भी हो सकता है, डिपेंड करेगा आ, कब अप्रूवल मिलता है और जनवरी की शुरुआत फर्स्ट वीक कैसा जाता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट टाइम है, बस गेम होगा तो बड़ा होगा और उसी गेम में आपको अपना बेनिफिट देखना है, ठीक है। तो उल्टे गेम होते हैं और जब ऐसी बड़ी न्यूज़ आती है ना मार्केट में तब तो और भी बड़ा उल्टा गेम हो जाता है, मतलब पंप की जगह डंप हो जाता है। तो ऐसा सिनेरियो भी दिख सकता है जनवरी के अंदर। मार्केट को गेम तो करना ही है और गेम करेगा लिक्विडेशंस के लिए, ठीक है, क्योंकि उस टाइम पे जो ट्रेड्स लगेंगे वो लॉन्ग के लगेंगे और सिंपल सा यहाँ पे एक गेम होगा और बड़ा गेम होगा, ठीक है। तो वो जब टाइम आएगा तब तब हम डिस्कस करेंगे। अभी फ़िलहाल थोड़ा आपको अवेयर अलर्ट रहना है उस टाइम के लिए। लास्ट एंड फाइनल अपडेट है सोलाना को लेके। सोलाना ने अपना नया हाई लगाया, 120 126 डॉलर की रेंज दिखाई और a whale deposit three lakh Solana 32 million dollar के टू Binance टुडे, 32 मिलियन डॉलर के 3 लाख सोलाना और possibly selling in for profit. तो प्रॉफिट के लिए सोलाना की सेलिंग हो सकती है 3 लाख और whale withdrew 4 lakh Solana twenty eight million dollar के at sixty six dollar from Binance in the past one month. तो वहाँ से तो प्राइस ऑलमोस्ट डबल पहुँचा है, ठीक है। तो हो सकता है प्रॉफिट बुकिंग भी जब वेल्स करती हैं तो डंप दिखता है, करेक्शन दिखता है, तो बड़ा ही लास्ट का टाइम थोड़ा अलर्ट रहिएगा, ठीक है।
आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। किसी भी crypto में Invest कर रहे हैं तो रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी होती है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम एक्स के लिंक हैं, ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।